हेलो डियर स्टूडेंट, तो कैसे हैं आप लोग। आज हम बात करेंगे एक क्वेश्चन, ये देखेंगे कि इसका इंटीग्रेशन क्या होता है और कैसे करेंगे इसको, ठीक है। तो फटाफट से हमने क्वेश्चन नोट कर लिया है और इसको सॉल्व करेंगे अब। देखिए, सबसे पहले हमें क्या करना है, इसको जो नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है सिक्स एक्स प्लस सेवन और divide by root x minus four x minus x minus five into x minus four, ये हमें इंटीग्रेट करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो ये नीचे लिखा हुआ है मतलब रूट के अंदर जो लिखा है, इसको हम पहले क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कन्वर्ट कर लेंगे। तो फाइनली अपना क्या हो जाएगा, हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, ये हो जाएगा six x plus seven upon root, इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको पता है इतना हो जाएगा x square minus nine x plus twenty और डी एक्स, ठीक है। इस तरह से करने के बाद में हमें क्या करना है कि जो ये ऊपर वाला ये वाला पोर्शन है, ठीक, ऊपर वाले पोर्शन को हम लेट कर लेंगे इस तरह से। हम यहाँ पे कहेंगे let six x plus seven equal to a times, ऐसे ही लेट करना रहेगा, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन मिलेगा तो आपको ऐसे ही लेट करना है। डी डी एक्स आप, और नीचे जो रूट में लिखा हुआ है ये पूरा रूट के अंदर जो भी पूरा है इसको पूरा आप लिख लीजिए, मतलब x square minus nine x plus twenty और फिर प्लस में आपको ऐसे बी लिखना है, ठीक है। ऐसे कर लेंगे। अब यहाँ पे इसको डिफ्रेंशिएट कर लेंगे, सिक्स एक्स प्लस सेवन, यहाँ पे हमको मिल जाएगा a times two x minus nine and plus b हो जाएगा, ठीक है। इसको फिर थोड़ा सा और सॉल्व कर लेंगे, two a x minus nine a plus b हो जाएगा। यहाँ पे हम कंपेयर कर लेंगे जो x के कोफिशिएंट हैं बोथ साइड, तो यहाँ पे आप राइट राइट डाउन कर दीजिए कि comparing both side the coefficient of x, ठीक है। ये सब आप छोटी छोटी चीज़ें जान रहे होंगे। तो यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा, कंपेयर करेंगे तो two a equal to six मिलेगा एक पॉइंट, यहाँ से ए इक्वल टू कितना मिल जाएगा थ्री, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, ठीक है। और दूसरा मिलेगा minus nine a plus b equal to minus seven. Finally यहाँ पे हम जब a equal to three put करेंगे तो b equal to हमको मिल जाएगा यहाँ से a equal to ये जो गिवन है, मतलब हमने भी इधर कैलकुलेट किया है, तो इसे यहाँ से जब a की वैल्यू रखेंगे तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन हो जाएगा और ट्वेंटी सेवन को उधर ट्रांसफ़र करेंगे तो ये ट्वेंटी सेवन यहाँ पे ये सॉरी प्लस है ये, तो हमने यहाँ पे बाई मिस्टेक माइनस ले लिया है, प्लस हो गया ये। तो यहाँ पे जब इसको हम इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो ये हो जाएगा थर्टी फोर। अब ये वैल्यू जो है उठा करके हम वापस से इसी इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो फाइनली जो हमारा इंटीग्रेशन था ये वाला, ये हमारा क्या हो जाएगा, इसको हम इस तरह से लिख देते हैं, पुट करने के बाद में ये हो जाएगा, देखो जैसे हम यहाँ पे a लिखा है तो a की जगह पे कितना रखेंगे थ्री ए, तो ये अपने पास हो जाएगा सिक्स एक्स।
की जगह पे हम पूरा ये लिख देंगे, ये ये पूरा हम लिखेंगे इसी में ए और बी की वैल्यू पुट करने के बाद में, लेकिन सॉल्व नहीं करना, वैसे रखना है केवल। तो ए की वैल्यू हमने रखी देखो थ्री और ब्रैकेट में क्या है टू एक्स माइनस नाइन, ऐसे ब्रैकेट क्लोज किया और प्लस बी की वैल्यू, बी की वैल्यू कितनी है थर्टी फोर, तो ऐसे हम थर्टी फोर ऐसे लिख लिए, ऐसे लिख लिए और ये हो जाएगा x square minus nine x plus twenty हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये डी एक्स हो जाएगा। अब इक्वल टू हम क्या करेंगे, सेपरेट कर लेंगे, यहाँ से सेपरेट करेंगे दोनों पोर्शन को। तो यहाँ से जब सेपरेट करेंगे तो थ्री हमारा कांस्टेंट है, इसको बाहर ले लेंगे, ये मिल जाएगा टू एक्स माइनस नाइन और डिवाइड बाई हो जाएगा root x square minus nine x plus twenty, कुछ इस तरह से हमको मिल जाएगा और ये हो जाएगा अपना डी एक्स हो जाएगा। और फिर प्लस दूसरा पोर्शन थर्टी फोर इधर से कॉमन हो जाएगा और हमारा जो भी बचा है हम उसको ऐसे राइट डाउन कर लेंगे, तो ये हो जाएगा x square minus nine x plus twenty times of d x, ठीक है। तो ये चीज़ें अपनी हो जाएंगी। तो पेज को हम थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं कुछ इस तरह से। अब देखो, अब ये जब अपने पास हो गया तब फिर क्या करना है, अब यहाँ पे हम जो ये नीचे रूट के अंदर है इसको हम लेट करेंगे। देखो ऐसा करने से होगा क्या कि जो भी ये ये चीज़ लिखी हुई है ये पूरा का पूरा जो है डिफ्रेंशिएट जब लेट करोगे और डिफ्रेंशिएट करोगे तो ऊपर वाला हमको यहाँ मिल जाएगा। तो हम लेट करते हैं, क्या लेट करते हैं, x square minus nine x plus twenty equal to t let कर लिए, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा two x minus nine and times d x equal to d t हो गया। और रही बात इधर, तो इसको हम परफेक्ट स्क्वायर बना लेंगे। परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए हम यहाँ पे देखो क्या करेंगे, ये हम ऐसे इसको लिख सकते हैं x minus nine by two का होल स्क्वायर एंड प्लस ये हो जाएगा ट्वेंटी माइनस वन बाई यहाँ पे हो जाएगा एट्टी वन, सॉरी यहाँ पे हो जाएगा एट्टी वन और एट्टी वन बाई फोर। तो फाइनली जब हम इस पूरे को सॉल्व करेंगे ना तो हमें क्या मिलेगा, x minus nine by two और इसका होल स्क्वायर और माइनस वन बाई टू का होल स्क्वायर। आप परफेक्ट स्क्वायर बनाना नहीं जानते हैं तो इसको सीख लीजिए, ठीक है। ये हमारा परफेक्ट स्क्वायर यहाँ से इस इतने की जगह पे जो लिखा हुआ है इसका परफेक्ट स्क्वायर हम बना लिए, ये पूरा हमारा बन गया, ठीक है। तो ये वैल्यू हम यहाँ पे वापस से यहाँ पे पुट कर देते हैं तो हमें मिल जाएगा थ्री और ये हो जाएगा डी टी अपान रूट टी हो जाएगा और प्लस थर्टी फोर यहाँ पे लिखेंगे और ये हो जाएगा one upon root x minus nine by two इसका होल स्क्वायर माइनस इसको लिख लिए वन बाई टू का होल स्क्वायर। देखो अब इसका फार्मूला होता है, फार्मूले से हम इसको यहाँ पे सॉल्व करेंगे।
फार्मूले से हम सॉल्व करेंगे। थोड़ा सा पेज जो है, ओहो, ये ऐसे हो गया, ठीक है। अब ये देखो डायरेक्ट हमें पता है कि वन बाई रूट टी है या रूट टी है, तो इसको ऊपर लेके जाएंगे, पावर हो जाएगी टी पावर हाफ। तो यहाँ से हमको मिलेगा फाइनली जब इसका हम इंटीग्रेशन करेंगे, इंटीग्रेशन आपको इसका आता होगा, तो ये हमें कितना मिल जाएगा रूट टी और इंटू यहाँ पे हमें टू भी मिलेगा, ठीक है ना। अरे भाई अगर ये आपको नहीं समझ में आया है तो आप ऐसे कर लीजिए, टी के power minus one by two और इसको इंटीग्रेट कर लीजिए, और इंटीग्रेट करेंगे तो आपको मिलेगा कितना, two into T power one by two, ठीक है ना। तो यही चीज़ आ जाएगी। और यहाँ पे इस साइड में अगर हम देखें तो थर्टी फोर और इसका इंटीग्रेशन होता है लॉग, ये फार्मूला हमारा बन गया x minus nine by two and this one root x square, sorry यहाँ पे हो जाएगा एक्स एक्स माइनस पूरा जो भी लिखा हुआ था, जो हमने शुरुआत में लिया था, जो हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिया था, वही क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिख देंगे। चाहो तो आप एक बार लिख लो x minus nine by two और इसका whole square minus one by two का होल स्क्वायर, मतलब जो भी आपने यहाँ पे लिखा हुआ है। अच्छा यहाँ पे मैं बोल देता हूँ ये हो जाएगा ऐसे, और प्लस कांस्टेंट एक डाल देते हैं सी वन। यहाँ पे हमने फार्मूला कौन सा यूज किया वो मैं उसके बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे हमने फार्मूला लिया है कि अगर अपने पास इस तरह का फंक्शन है x square minus a square, तो इसका इंटीग्रेशन जो होता है वो कितना होता है, वो होता है लॉग और मॉड ऑफ एक्स और यहाँ पे plus root x square minus a square, ये हमारा होता है, ठीक है ना। इसी फार्मूले का हमने यहाँ पे यूज़ किया है और फाइनली हमको ये चीज़ मिल गई। अब हम वापस से वैल्यू जो हमने लेट की वो उसमें पुट कर देते हैं, तो थ्री और ये थ्री टू जस्ट सिक्स हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और ये एक्स स्क्वायर और minus nine x plus twenty ये हमारा हो गया, और प्लस थर्टी फोर लॉग ये हो जाएगा x minus nine by two और प्लस रूट ये हो जाएगा। अब इसको जो है, जो भी पहले हमने इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाया था ना, तो परफेक्ट स्क्वायर बनाने से पहले ये क्या था, तो जो था बस वही लिख दीजिए, वो यही था। देखिए आप यहाँ पे यही, इसी का तो परफेक्ट स्क्वायर हमने यहाँ पे ये बनाया है, तो ये हो जाएगा हमारा x square minus nine x plus twenty, और ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। Thanks for watching.